सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और हमारी रेगुलर वीडियोस के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। नमस्कार दोस्तों, A Digital Blogger में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे BMA Wealth Creators के बारे में। ये एक फुल सर्विस स्टॉक ब्रोकर है। अलग अलग मायनों के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें कंपनी का background, brokerage, trading products, trading platforms, exposure, customer support और भी मायनों के बारे में बात करेंगे, जिससे आपको अंदाजा हो सके कि आपको स्टॉक ब्रोकर के साथ खाता खुलवाना चाहिए या नहीं। तो आइए शुरू करते हैं। तो जहां तक बात है कंपनी के बैकग्राउंड की, BMA wealth creators एक फुल सर्विस स्टॉक ब्रोकर है, कोलकाता में बेस्ड आउट है और इनका कॉर्पोरेट ऑफिस मुंबई में भी है। एवरेज ऑफलाइन प्रेजेंस है इनकी करीब 42 अलग अलग लोकेशंस में। इनके सब ब्रोकर्स हैं, फ्रेंचाइज ऑफिसेज भी हैं। जहां तक बात है latest client active clients की, तो करीब 28,500 एक्टिव क्लाइंट बेस है इनका। ये भी अराउंड एवरेज नंबर ही है, क्योंकि हमारे पास स्टॉक ब्रोकर्स हैं दुनिया में जो कि लाखों में ओवरऑल एक्टिव क्लाइंट्स के साथ काम करते हैं। Research तथा ट्रेडिंग रिकमेंडेशन अपने क्लाइंट्स को प्रोवाइड करते हैं। सिंस ये एक फुल सर्विस स्टॉक ब्रोकर हैं, तो आपको अलग अलग लेवल पे, चाहे फंडामेंटल Research हो, डेली कॉल्स हो, आपको हर तरह की टिप्स यहाँ पे प्रोवाइड की जाएंगी। ये stock broker national stock exchange, Bombay stock exchange, MCX और NCDEX का मेंबर है। हालांकि ये कंसर्न जरूर है कि इसका जो ओवरऑल कंप्लेंट परसेंटेज है इनके क्लाइंट्स के द्वारा, वो इंडस्ट्री एवरेज से थोड़ा सा खराब है। इसके बारे में भी डिटेल में चर्चा करेंगे वीडियो के अंत में। तो पहले बात करते हैं इस कंपनी के ट्रेडिंग प्रोडक्ट्स की। तो आप इनके अगर आप क्लाइंट बनते हैं या बन चुके हैं, तो आप इनके साथ इक्विटी डेरिवेटिव्स मतलब future and options, commodity, mutual funds, insurance तथा IPO में निवेश कर सकते हैं। एक पर्टिकुलर सेगमेंट जो है करेंसी, वो आपको नदारद मिलेगा नहीं मिलेगा यहाँ पे, क्योंकि करेंसी की ट्रेडिंग और निवेश आप इनके थ्रू नहीं कर पाएंगे। तो अपने ट्रेडिंग सेगमेंट्स का चुनाव अगर आप कर चुके हैं और उस हिसाब से ही आप ब्रोकर का चुनाव आगे करिए। आगे बात करें ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स की, तो अलग अलग तरह के प्लेटफॉर्म्स होते हैं, चाहे वो मोबाइल एप्लीकेशन है, चाहे वो टर्मिनल सॉफ्टवेयर है, चाहे वो वेब एप्लीकेशन है। हालांकि ये सब सुविधाएं BMA wealth provide करता है, लेकिन क्वालिटी कैसी है इसके बारे में बात करते हैं। तो पहले बात करते हैं इनकी मोबाइल ऐप की, उसके लिए चलते हैं गूगल प्ले स्टोर की तरफ। तो BMA wealth की लेटेस्ट मोबाइल ऐप है BMA On। अब लेटेस्ट इसलिए कहा क्योंकि इनकी हिस्ट्री में इन्होंने काफ़ी मोबाइल ऐप्स का लॉन्च किया है। कुछ देर बाद ये अपने एप्लीकेशन को अपडेट करने की बजाय एक नया एप्लीकेशन ही लॉन्च कर देते हैं, जो कि शायद अच्छी बात नहीं है कहीं मायनों से। लेकिन हालांकि अगर हम बात करें BMA On, जो इनकी लेटेस्ट एप्लीकेशन है, वो रेटेड है सिर्फ 3.3 पे 5 में से। करीब 175 लोगों ने इसको रेट किया है। सैंपल साइज इतना बड़ा नहीं है, लेकिन फिर भी एक अंडरस्टैंडिंग बन सकती है। करीब 37% यूजर्स ने इस एप्लीकेशन को नेगेटिवली रेट किया है। सेटिस्फैक्शन स्कोर करीब 63% है। वहीं अगर हम बात करें कुछ स्टैट्स की, तो लास्ट अपडेट हुआ था 16 अप्रैल 2018 को। जनरली अपनी एप्लीकेशन को 8, 10 या 12 हफ्तों में एक बार अपडेट करते हैं, जो कि अगेन एक बड़ा नंबर है। 4 से 5 हफ्तों का इंडस्ट्री स्टैंडर्ड है। इन पर्टिकुलर एप्लीकेशन का साइज है करीब 38 MB, काफी हैवी एप्लीकेशन है। नंबर ऑफ इंस्टॉल्स हैं करीब 10,000। कुछ कंसर्न्स एप्लीकेशन के बारे में बता दें, आपको मार्केट वॉच लिस्ट या स्टॉप लॉस फंक्शनैलिटी के इस्तेमाल में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। ऐप क्रैश होती है कई बार, कैंडल स्टिक चार्ट अवेलेबल नहीं है और कुछ कंपैटिबिलिटी इश्यूज देखे गए हैं मोटोरोला, गूगल नेक्सस और एसस के फोन्स के साथ। तो ये थी overall mobile application BMA on. Recommended नहीं है अभी के लिए क्योंकि कुछ खास वैल्यू अभी प्रोवाइड नहीं कर पा रही। हालांकि BMA wealth creators अगर इस पर काम करे, समय के साथ इसको इम्प्रूव करे तो डेफिनेटली हम आपको रेकमेंड करेंगे। बाकी के ट्रेडिंग एप्लीकेशंस के बारे में जानने के लिए चलते हैं adigitalblogger.com की तरफ। तो ये आपको प्रोवाइड करेंगे नेस्ट, जो कि टर्मिनल सॉफ्टवेयर है, खुद से नहीं बनाया इन्होंने, ना ही मेंटेन करते हैं, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है। नेस्ट आपको अपने कंप्यूटर या लैपटॉप पे डाउनलोड करके इंस्टॉल करना होगा। नंबर ऑफ फीचर्स ठीक ठाक होते हैं इसमें, एक एक्सपर्ट लेवल ट्रेडर को अच्छे से इस्तेमाल कर सकता है। दिक्कतें भी होती हैं, यूजर एक्सपीरियंस थोड़ा कॉम्प्रोमाइज होता है, एप्लीकेशन थोड़ी हैवी रहेगी, मतलब कि आपका जो कंप्यूटर या लैपटॉप रहेगा उसकी कॉन्फ़िगरेशन बढ़िया होनी चाहिए, जैसे कंसर्न मोबाइल ऐप के साथ था जो हमने अभी बताया। ट्रेड ऑन BMA इनका वेब बेस्ड एप्लीकेशन है, मतलब डाउनलोड इंस्टॉल करने की चिंता नहीं है, किसी भी ब्राउजर के द्वारा इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। नंबर ऑफ फीचर्स भी ठीक ठाक हैं, बिगिनर से इंटरमीडिएट लेवल के ट्रेडर के लिए एक अच्छा एप्लीकेशन माना जा सकता है। मोबाइल एप्लीकेशन एक वीक लिंक है BMA on, for example जो हमने अभी बात की, या जो इनका पुराना मोबाइल एप्लीकेशन है BMA M trade, तो वहां पे इनको काफी अच्छी खासा काम करने की जरूरत है। ओवरऑल ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म जैसे आप देख चुके हैं कुछ खास इनोवेशन नहीं है, इनकी खुद इन हाउस जो भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स हैं वो अराउंड एवरेज ही आके जा सकते हैं। आगे बढ़ते और बात करते हैं खर्चों की। BMA wealth creators के साथ खाता खुलवाने के लिए आपको जेब से निकालने पड़ेंगे 1000 रुपए, काफी महंगा है उस हिसाब से अगर हम बाकी के स्टॉक ब्रोकर्स की बात करें। AMC annual maintenance charges भी करीब 350 रुपए हैं, थोड़ा बहुत नेगोशिएट किया जा सकता है डिपेंडिंग कि आपका इनिशियल डिपॉजिट क्या है। ब्रोकरेज 0.3% है, इसको नीचे से नीचे 0.1% भी लाया जा सकता है। डिलीवरी में 0.03% है, इंट्राडे में इसको 0.01% पे ला सकते हैं। पूरी डिटेल में ब्रोकरेज को समझने के लिए adigitalblogger.com पे BMA wealth creators का ब्रोकरेज कैलकुलेटर यूज करके देखते हैं। तो ये है BMA wealth creators का ब्रोकरेज कैलकुलेटर। करीब 80 से 90 या 100 तक इनफैक्ट ब्रोकरेज कैलकुलेटर्स मौजूद हैं adigitalblogger.com पे। BMA wealth की जहां तक बात है, इक्विटी इंट्राडे का एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए आपने स्टॉक खरीदा 120 का, 130 का बेच दिया within the trading session itself, और ऐसे 100 स्टॉक्स का आपने ओवरऑल खरीद फरोख्त किया। इस एग्जांपल के लिए आंध्र प्रदेश स्टेट लेते हैं क्योंकि स्टेट से स्टैम्प ड्यूटी डिसाइड होती है। कैलकुलेट पे क्लिक करेंगे जैसे ही आप ओवरऑल टर्नओवर आ जाएगी, ब्रोकरेज आ जाएगी और उसके साथ साथ आपके सामने आ जाएंगे बाकी के टैक्सेस भी। तो ये आपका होगा प्रॉफिट। इसको आप कंपेयर कर सकते हैं अलग अलग बाकी के ब्रोकरेज कैलकुलेटर्स के साथ, बाकी की स्टॉकिंग कंपनीज के साथ, ताकि आपको अच्छे से आइडिया हो सके ओवरऑल खर्चे का। फिर बात करते हैं एक्सपोजर की। अब BMA wealth intraday में आपको 10 गुना देता है, डिलीवरी में 2 गुना। बाकी की वैल्यूज आपकी स्क्रीन के सामने हैं। अब जिनको ये समझ नहीं है एक्सपोजर का इस्तेमाल कैसे किया जाए, तो इंट्राडे में जैसे 10 गुना बताया गया है, मतलब अगर आपके ट्रेडिंग अकाउंट में 10,000 रुपए हैं तो BMA wealth में इंट्राडे में आप 1 लाख रुपए तक की ट्रेड प्लेस कर सकते हैं। जो भी पैसा उठाएंगे आप ब्रोकर से, ये लोन के रूप में देखा जा सकता है, इस पे इंटरेस्ट लगता है। अगर आपको इसकी समझ नहीं है तो पहले अच्छे से समझें, धीरे धीरे शुरुआत करें और फिर बढ़िया लेवल पे एक्सपोजर का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि फायदे तो बहुत हैं इसके, लेकिन नुकसान भी उतने ही हैं। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कस्टमर सपोर्ट की। तो क्वांटिटी के लेवल पे phone, email support, offline branches, toll free number provide करता है BMA wealth. लेकिन जब क्वालिटी की बात आती है तो ना ही इनके एग्जीक्यूटिव्स के पास स्किल सेट है, प्रोफेशनलिज्म भी थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज दिखता है, और टर्न अराउंड टाइम मतलब कितना समय लगता है आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में, उसमें भी काफ़ी दिक्कतें हैं। तो कस्टमर सपोर्ट एक बहुत बड़ा वीक एरिया है जहां तक बात है वीक आप BMA wealth की, क्योंकि एक फुल सर्विस स्टॉक ब्रोकर है, एक डिस्काउंट ब्रोकर तो ये है नहीं, तो एक्सपेक्टेशंस डेफिनेटली ज्यादा रहती हैं एक फुल सर्विस ब्रोकर से, क्योंकि आप ब्रोकरेज ज्यादा दे रहे होते हैं। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कंप्लेंट्स की। ये स्पेसिफिकली बताना जरूरी है इनके केस में, क्योंकि BMA wealth की हिस्ट्री और इनफैक्ट प्रेजेंट भी कुछ खास नहीं दिखता इस एरिया में। अगर हम कंप्लेंट्स की बात करें, मतलब कितनी कंप्लेंट्स रजिस्टर की गई इनके क्लाइंट्स के द्वारा हर साल, तो ये वो पूरा का पूरा चार्ट है। मतलब आप समझ सकते हैं कि इंडस्ट्री एवरेज 2014-15 में 0.13 थी, मतलब 1000 में से 13 लोगों ने ओवरऑल लेवल पे इस पे कंप्लेंट किया, माफ कीजिएगा 10,000 में से 13 लोगों ने कंप्लेंट किया, और BMA wealth के केस में ये वैल्यू 74 तक है, मतलब करीब के करीब 5 गुना। वहीं 15-16 में 0.09 था इंडस्ट्री एवरेज, BMA wealth का 0.88 करीब 10 गुना, 16-17 में 0.06 से 0.52, मतलब अगेन अराउंड 9 टाइम्स, और अभी 17-18 में 0.08 के अगेंस्ट 0.43। तो यहाँ पे काफी कंसर्न, काफी दिक्कतें हैं। एक्टिव लेवल पे इनके क्लाइंट्स हमेशा, चाहे ये बात एक दो क्लाइंट्स की नहीं हो रही है, हर साल पिछले 4-5 सालों से देखा जाए तो ये एरिया काफी बड़ा वीक एरिया दिखता है और बहुत अच्छे से काम करने की जरूरत है BMA wealth में। ये जानना जरूरी है कि इतने कस्टमर्स, इतने क्लाइंट्स कंप्लेंट रेज क्यों कर रहे हैं, क्यों BMA wealth creators के स्पेसिफिक लेवल पे ही ये कंप्लेंट्स का ओवरऑल सॉल्यूशन नहीं दिया जाता। खैर, फायदों और नुकसानों की बात करें अगर हम BMA wealth as a stock broker के, तो हम जैसे कि पहले बता चुके हैं। फायदों की बात करें तो आपको नंबर ऑफ ऑफिस अराउंड एवरेज मिलेंगे 40-42 के करीब, जो कि ठीक ठाक है डिपेंडिंग कि आप बड़े शहर में रहते हैं। Brokerage चार्जेस को नेगोशिएट किया जा सकता है 0.01 इंट्राडे, 0.1% डिलीवरी के लिए। कंसर्न्स तो बहुत हैं यहाँ पे आपके सामने, जैसे अभी रिसेंटली कंप्लेंट्स की बात की, काफ़ी अच्छा खासा नंबर है। Trading Platforms में इनोवेशन नहीं दिखती, मोबाइल एप्लीकेशन में इंप्रूवमेंट लाई जा सकती है। करीब 10 से 10-12 साल हो चुके हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक ब्रोकर को लॉन्च हुए, लेकिन अभी तक कुछ खास ब्रांड नेम नहीं बना पाए हैं। कस्टमर सपोर्ट भी ठीक ठाक है। तो ये थे overall aspects BMA wealth creators के। अब आपको इसके बारे में डिटेल में जानना है तो digitalblogger.com/trading/BMA wealth review पे जाइए। इसको आप हिंदी तथा अंग्रेजी में अच्छे से पढ़ सकते हैं। अगर आप हमसे कुछ मदद चाहते हैं स्टॉक ब्रोकर के सजेशन में तो digitalblogger.com/free stock broker suggestion पे जाइए, अपने डिटेल्स दीजिए और कॉल बैक आपके लिए हम अरेंज कर देंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर ऐसा है लाइक कीजिए, शेयर तो डेफिनेटली कीजिए और सब्सक्राइब करना तो आप भूल ही नहीं सकते। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, bye.